नमस्कार दोस्तों, Daily Current Affairs की क्लासेस में आप सभी का स्वागत है। आज है 28 जुलाई। तो 28 जुलाई से Current Affairs के जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं उनके बारे में आज हम चर्चा करने वाले हैं। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज का Current Affairs. पहला क्वेश्चन है आपका Current Affairs में कि हाल ही में केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने नदी को जानो ऐप लॉन्च किया है। अब देखिए, आप सभी जानते हैं कि अभी हाल ही में केंद्रीय या कैबिनेट का जो मंत्रिमंडल है उसको चेंज किया गया है। इससे पहले जो धर्मेंद्र प्रधान जी हैं ये पेट्रोलियम मंत्री थे। ठीक है, अब इनको क्या बना दिया है, शिक्षा मंत्री। तो इन्होंने क्या काम किया है, हाल ही में नदी को जानो नामक ऐप को लॉन्च किया है। ठीक है, इस ऐप के माध्यम से वो क्या बताना चाहेंगे आपको, इस ऐप को लॉन्च करने का उद्देश्य क्या है कि यह पूरे भारत में नदियों के बारे में पहले जानकारी को इकट्ठा करेगा और एक डेटाबेस तैयार करेगा, जिससे क्या होगा, आप जितने ही प्रकार की नदियां होती हैं उनके बारे में जानकारियां आसानी से प्राप्त कर सकें। ठीक है, तो ये बात आपको इसमें याद रखना है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। आगे जो खबर है आपकी वो कर्नाटक राज्य से है। देखिए, कर्नाटक में भी कुछ समय से राजनीतिक उठापटक चल रही है बहुत ज़ोर से, क्योंकि वहाँ के जो मुख्यमंत्री जी हैं उन पर पार्टी हाईकमान का दबाव बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, जिससे उन्होंने अपने मुख्यमंत्री पद से क्या दे दिया है, इस्तीफा दे दिया है। तो आपको याद रखना है कि हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने अपने पद से इस्तीफा दिया, तो आंसर क्या होगा, कर्नाटक। इनका नाम क्या है, बी एस येदियुरप्पा। ठीक है, ये कर्नाटक के मुख्यमंत्री रहे, ठीक है, थे, अब नहीं है। देखिए आप रुमाल लगा कर रो रहे हैं इसे, मतलब पद चला गया ना, बहुत बड़ी बात होती है इसमें। आगे जानिए, इसमें बी एस येदियुरप्पा चार बार कर्नाटक के मुख्यमंत्री रहे, परंतु चारों बार मुख्यमंत्री बनने के बाद भी इन्होंने एक बार भी अपने पूरा पाँच साल का कार्यकाल कंप्लीट नहीं किया है। तो ये बात आपको याद रखना है कि कर्नाटक के जो मुख्यमंत्री थे वह चार बार बने हैं, लेकिन इन्होंने एक बार भी अपना कार्यकाल पूरा नहीं किया। जब ये पहली बार मुख्यमंत्री बने थे उस समय इनका कार्यकाल कितना रहा था, सेवन डेज का। दूसरी बार में कितना बना, तीन साल दो महीने का, जो कि सबसे ज़्यादा रहा अभी तक का। तीसरी बार में दो दिन का, और चौथी साल में कितना हो गया, जो अभी रिसेंटली था वो दो साल का। ठीक है, तो उसमें भी उन लोगों ने इनको अपना कार्यकाल पूरा नहीं करने दिया। देखिए, अब मुख्यमंत्री को हटाया गया है तो पद से इस्तीफा दिया है, तो नए मुख्यमंत्री बने होंगे यहाँ पर। तो ये हाल ही में यहाँ पे जो नए मुख्यमंत्री बने वह कौन है, तो जो पार्टी हाईकमान है भाजपा की, उन्होंने कर्नाटक के नए मुख्यमंत्री के रूप में नए नाम की घोषणा की है। जो कौन है, जो कर्नाटक राज्य के गृह मंत्री हैं, उनका नाम क्या है, बसवराज बोम्मई। तो कर्नाटक के जो गृह मंत्री थे उनको वहाँ का मुख्यमंत्री घोषित किया गया कि आपको यहाँ का सीएम बनाया जाएगा, ठीक है। तो शाम सात बजे विधायक दल की मीटिंग में इस्तीफा देने के बाद में मुख्यमंत्री बी एस येदियुरप्पा ने बोम्मई के नाम का प्रस्ताव रखा और सर्वसम्मति से उन्हें क्या चुन ला दी, चुन लिया गया, वो सीएम उनको चुन लिया गया। तो वो आपको देख रहे हैं ये अब आगे क्या हो जाएंगे, आपके कर्नाटक के नए सीएम बन जाएंगे, ठीक है। चलिए अब कर्नाटक राज्य के बारे में कुछ बातें जान लेते हैं। राज्य का नाम क्या है? कर्नाटक। यहाँ की राजभाषा क्या है? कन्नड़, ठीक है। राज, राजधानी क्या है? बेंगलुरु। इसका गठन कब किया गया था? एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को। यहाँ पर विधान परिषद की कुल सीटें कितनी है? पचहत्तर। विधानसभा की दो सौ पच्चीस सीटें हैं। यदि आपसे पूछें कि राज्यसभा की कुल सीटें कितनी है तो आंसर क्या होगा? बारह। लोकसभा की सीटें कितनी है? अट्ठाईस। यदि आपसे पूछा जाए कि कर्नाटक राज्य की सीमा कौन-कौन से राज्यों से मिलती है या कितने राज्यों से मिलती है तो आंसर कितना होगा? पाँच। इसकी सीमा मिलती है गोवा, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु एवं केरल। तो ये पांचों राज्यों के नाम आपको याद रखना है क्योंकि इससे इसकी स्थलीय सीमा मिलती है। यदि आपसे क्वेश्चन पूछे कि तटीय सीमा कहाँ मिलती है, तटीय मतलब कोस्ट गार्ड वाली, कोस्ट मतलब समुद्र से सीमा इसकी कहाँ मिलती है, तो एकमात्र अरब सागर है जो कि इसकी सीमा क्या होती है, इससे टच करती है या फिर मिलती है, ठीक है। आगे यहाँ की जब राज्यपाल की बात करते हैं तो उनका नाम क्या है? वजुभाई वाला। ये वो ये कौन है यहाँ के? कर्नाटक के राज्यपाल हैं। जैसे यहाँ पे मैंने लिख रखा है मुख्यमंत्री बी एस येदियुरप्पा, ये थे, लेकिन अब नए कौन बन गए यहाँ के मुख्यमंत्री? बसवराज बोम्मई, ठीक है। तो आपको ये बात इसमें याद रखना है। आगे हम जानेंगे कर्नाटक उच्च न्यायालय का जो न्यायालय है कर्नाटक हाई कोर्ट, वह कहाँ पर है? तो इसका कार्यालय कहाँ पर है आपका? बेंगलुरु में, ठीक है। और कर्नाटक राज्य का जो पहले नाम रखा गया था, पुराना नाम, तो वह क्या था पहले? मैसूर। तो इतनी बातें आपको कर्नाटक से याद रखना है, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। आगे आपसे कहा गया कि हाल ही में अमेरिका के विदेश मंत्री, अभी news में ही आए कुछ दिन पहले ये, तो अमेरिका के जो विदेश मंत्री हैं उनका नाम क्या है? एंटनी ब्लिंकेन, ठीक है। ये अभी कहाँ है? भारत आए, भारत की यात्रा पर आए और इनकी यात्रा कितने दिन की है? दो दिन की, ठीक है। और दो दिन की यात्रा के लिए कल मंगलवार को ये दिल्ली पहुंचे, ठीक है, कल ही पहुंचे हैं मंगलवार को दिल्ली में। तो ये यहाँ पहुंचकर किन किन व्यक्तियों से मुलाकात करेंगे? देखिए सबसे पहले तो आपको क्या जानना है इसमें, यह उनकी भारत की पहली विदेश यात्रा है, क्योंकि जब से वहाँ पे जो बाइडेन की सरकार बनी है तब से पहला ऐसा कोई मंत्रिमंडल का सदस्य है या कोई मंत्री है जो कि मिनिस्टर है जो कि इंडिया की दौरे पर घूमने के लिए आया है, ठीक है। तो यह वहाँ पर यहाँ पर घूमने के लिए आए हुए हैं, ठीक है। तो अमेरिका में विदेश मंत्री को एक अन्य नाम से भी जानते हैं, जिसका नाम क्या है? सेक्रेटरी ऑफ स्टेट, ठीक है। तो ये नाम भी आपको याद रखना है, या तो आपको पूछेगा आपसे विदेश मंत्री, या फिर पूछेगा कि हाल ही में सेक्रेटरी ऑफ स्टेट किस देश के आए हुए हैं, तो आंसर क्या होगा? अमेरिका। नाम क्या होगा इनका? एंटनी ब्लिंकेन, ठीक है। इस यात्रा के दौरान वह भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, एवं भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर और राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल जी से मुलाकात करेंगे। तो ये बात भी आपको इसमें याद रखना है, पेपर के लिए इम्पोर्टेंट है, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। आगे आपकी जो खबर है वह अबू धाबी से है, यूएई से। तो देखिए यूएई ने क्या किया यहाँ पर, हाल ही में अबू धाबी में भारतीय उद्योगपति यूसुफ अलू यूसुफ अली को सरकार के सर्वोच्च संगठन में शामिल किया गया है। तो ये जो पर्सन आपको दिख रहे हैं ये कौन है, यूएई के उद्योगपति हैं, ठीक है, जिनका नाम क्या है, यूसुफ अली। तो वहाँ की गवर्नमेंट ने उनको सर्वोच्च संगठन में शामिल कर लिया है यूएई की, ठीक है। तो यह संगठन यूएई के सभी कारोबारों की देखरेख या निगरानी करता है, मतलब जितने ही वहाँ पे उद्योगपति हैं उन पर नज़र बनाए रखने का काम कौन करता है, ये संगठन काम करता है। तो उस संगठन में कुल सदस्य कितने, 29, लेकिन उनमें ये पर्सन अकेले भारतीय हैं, मतलब इंडियन पर्सन है, ओनली वन, ठीक है। आगे जानते हैं, वे अबू धाबी में लुलु ग्रुप के चेयरमैन हैं, मतलब इनकी कंपनी का नाम क्या है, लुलु। तो ये बात भी आपको इसमें याद रखना है। यदि आपसे पूछें कि ये भारत में कहाँ के निवासी हैं, तो भारत के केरल राज्य के त्रिशूल नामक जिले से ये बिलोंग करते हैं। तो ये बात आपको इसमें याद रखना है क्योंकि पेपर के लिए इम्पोर्टेंट होने वाली है, ठीक है। देखिए आगे क्या हुआ, हाल ही में स्विट्जरलैंड के नेदाज में बीसवां अंतर्राष्ट्रीय अल्फान फेस्टिवल मनाया गया है। तो ये आपको पेपर के लिए याद रखना है, ये कल की ही खबर है, आपको याद करना है कि अंतर्राष्ट्रीय अल्फान फेस्टिवल कहाँ मनाया गया है। तो आपका आंसर क्या होगा, स्विट्जरलैंड के नेदान में, ठीक है। और कौन से नंबर का है ये, बीसवें नंबर का, ठीक है। तो चलिए कल के क्वेश्चन का आंसर जान लेते हैं अपन। कल मैंने आपसे पूछा था कि फ्रेंडशिप ट्रेन किन दो देशों के बीच में शुरू की जाएगी, तो इसका सही उत्तर क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए नेपाल। तो नेपाल और भारत के बीच में, भारत में कहाँ से, बिहार से। बिहार में कहाँ पर, मधुबन से। मधुबन की क्या प्रसिद्ध है, पेंटिंग। तो भारत के बिहार राज्य के मधुबनी जिले से इस ट्रेन को चलाया जाएगा, कहाँ तक के लिए, नेपाल तक के लिए। तो पेपर के लिए आपको याद रखना है। चलिए आज का क्वेश्चन ऑफ डे जान लेते हैं। आज का क्वेश्चन ऑफ डे है आपका कि हाल ही में यूनेस्को ने अपनी सूची में किस राज्य के मंदिर को शामिल किया है। ऑप्शन आपको दिए हैं तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, कर्नाटका एवं तेलंगाना। तो सही उत्तर आपको कमेंट बॉक्स में करना है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं Current Affairs की एक अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।